टमाटर में नर्सरी प्रबंधन। मुख्य खेत में बेहतर और समान फसल वृद्धि के लिए बेहतर नर्सरी प्रबंधन आवश्यक है। नर्सरी प्रबंधन। नर्सरी में 10 ग्राम डाई अमोनियम फॉस्फेट और गाय का सड़ा गोबर डेढ़ से दो किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर की दर से डालें और मिट्टी में अच्छी तरह मिला लें। 10 मीटर लंबाई, 1 मीटर चौड़ाई और 15 सेंटीमीटर ऊंचाई के बेड पर क्यारियां बनाई जानी चाहिए। बीज बोने से पहले बीजों को मैंकोजेब 3 ग्राम प्रति किलोग्राम या ट्राइकोडर्मा विराइड 10 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज से उपचारित करना चाहिए ताकि बीज जनित फफूंदी रोगों से बचा जा सके। चूसने वाले कीटों से सुरक्षा देने के लिए बीजों की इमिडाक्लोप्रिड 70 डब्ल्यू जी 5 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज से उपचारित करना चाहिए। यदि बीज को ट्राइकोडर्मा विराइड से उपचारित किया जाता है तो पहले कवकनाशी, फिर कीटनाशक और फिर उसके बाद ट्राइकोडर्मा के क्रम में प्रयोग करना चाहिए। उपचारित करने के बाद पंक्तियों के बीच 5 से 6 सेंटीमीटर और बीजों के बीच 2 से 3 सेंटीमीटर की दूरी बनाकर बीज बोएं। बीज बोने के बाद क्यारियों को सड़ी हुई खाद या खाद से ढक दे और छिड़काव द्वारा हल्की सिंचाई करें। क्यारियों को पुआल से ढक दे और बीज के अंकुरित होने के बाद धीरे-धीरे हटाना शुरू करें। डैम्पिंग ऑफ जैसी बीमारियों को कम करने के लिए क्यारियों को बोर्डेक्स मिश्रण एक प्रतिशत या मेटालेक्सिकल बहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी दो ग्राम प्रति लीटर पानी से भिगो दे। टमाटर में मुख्य खेत की तैयारी और रोपाई। खेत में टमाटर की पौध की बेहतर स्थापना के लिए मुख्य खेत की तैयारी और पौध की रोपाई महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। मुख्य खेत की तैयारी। खरपतवार और कीट के प्रकोप को कम करने के लिए गर्मियों में मोल्ड बोर्ड हल से जुताई अप्रैल जून के महीने में की जाती है। दो जुताई हैरो के बाद दो जुताई कल्टीवेटर से करें और फिर प्लैंकिंग करें। 10 मीटर गुना 1 मीटर गुना 15 सेंटीमीटर आयामों के साथ बेड पर क्यारियां तैयार करें। पौध जड़ डुबकी विधि। रोपाई से पहले इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल 5 मिलीलीटर जोड़ मैंकोजेब 20 ग्राम को 10 लीटर पानी में मिलाकर पौध की जड़ों को इस घोल में 10 से 15 मिनट तक डुबोकर रखना चाहिए। रोपाई। 21 से 25 दिन पुराने पौध की रोपाई की जानी चाहिए। रोपाई मध्य सितंबर से मध्य अक्टूबर के बीच शरद ऋतु और मध्य जनवरी से मध्य फरवरी के बीच वसंत के मौसम में की जा सकती है। रोपण से 4 से 5 दिन पहले धीरे-धीरे पानी कम करें और रोपण से एक दिन पहले क्यारियों के लिए पर्याप्त पानी देना चाहिए।
दूरी। अनिर्धारित प्रकार की किस्मों में पंक्तियों के बीच 75 सेंटीमीटर और पौधों के बीच 60 सेंटीमीटर और निर्धारित किस्मों में पंक्तियों के बीच 60 सेंटीमीटर और पौधों के बीच 50 सेंटीमीटर की दूरी बनाए रखें। चौपाल रेडियो में आपका स्वागत है। मैं Ratna आप सभी का इस नए अंक में स्वागत करती हूँ। आइए आज हम मौसम आधारित कृषि परामर्श सेवाएं से इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। कई जगहों पर गेहूं की कटाई चल रही है। इस मौसम में तैयार गेहूं की फसल की कटाई की सलाह है। किसान कटी हुई फसलों को बांध कर रखे, अन्यथा तेज हवा या आंधी से फसल एक खेत से दूसरे खेत में जा सकती है। गहाई के उपरांत भंडारण से पूर्व दानों को अच्छी तरह से सुखा दे। अनाज को भंडारण में रखने से पहले भंडार घर की अच्छी तरह सफाई करे तथा अनाज को अच्छी तरह से सुखा ले एवं कूड़े कचरे को जला या दबाकर नष्ट कर दे। भंडार घर की छत, दीवारों और फर्श पर एक भाग मेलाथियान 50 ईसी को 100 भाग पानी में मिलाकर छिड़काव करें। यदि पुरानी बोरियां प्रयोग करनी पड़े तो उन्हें एक भाग मेलाथियन व 100 भाग पानी के घोल में 10 मिनट तक भिगोकर छाया में सुखा ले। तापमान तथा हवा की गति को मद्देनजर रखते हुए पछेती गेहूं की फसल जो दाने भरने की अवस्था में है उसमें हल्की सिंचाई करें। सिंचाई शाम के समय करें जब हवा शांत हो, अन्यथा पौधे गिरने की संभावना रहती है। मूंग की फसल की बुवाई हेतु किसान भाई उन्नत बीजों की बुवाई करें। मूंग पुसा विशाल, पुसा Ratna, पुसा उनसठ इकतीस, पुसा बैसाखी, पीटीएम ग्यारह, एसएमएल बत्तीस, एसएमएल छः सौ अड़सठ, सम्राट। बुवाई से पूर्व बीजों को फसल विशेष राइजोबियम तथा फास्फोरस सॉल्युबलाइजिंग बैक्टीरिया से अवश्य उपचार करें। बुवाई के समय खेत में पर्याप्त नमी का होना आवश्यक है। मौसम शुष्क रहने की संभावना को ध्यान में रखते हुए सभी सब्जियों में हल्की सिंचाई करने की सलाह दी जाती है। सिंचाई सुबह या शाम के समय ही करें। रबी फसल यदि कट चुकी है तो उसमें हरी खाद के लिए खेत में पलेवा करें। हरी खाद के लिए ढेंचा, सनई अथवा लोबिया की बुवाई की जा सकती है, परंतु बुवाई के समय खेत में पर्याप्त नमी का होना आवश्यक है। वैज्ञानिकों के अनुसार यह थी किसानों को कृषि कार्य करने की सलाह। आइए अब हम इसी क्रम में अपने कृषि विशेषज्ञ से उनकी राय जान ले। सुनते हैं डॉक्टर जेपी टंडन को। धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका। आज के अंक में बस इतना ही। <laughs> फिर मिलेंगे अगले सप्ताह। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।